यूपीए में एनडीए के साथ भले ही एक के बाद एक दल छोड़ते जा रहे हैं, जेडीयू और वीआईपी की ओर से साफ संकेत दे दिए गए हैं कि वो यूपी में अपने दम पर चुनाव लड़ेंगे। 2017 में एनडीए गठबंधन का हिस्सा रही सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी तो BJP की विरोधी समाजवादी पार्टी से गठबंधन भी कर चुकी है और अब एक और दल के एनडीए छोड़ने के संकेत मिल रहे हैं। 2017 के यूपी विधानसभा चुनावों में BJP का सुबह सपा और अपना दल के साथ गठबंधन हुआ था। पाँच साल बाद जब 2022 के विधानसभा चुनावों की तैयारी शुरू हो गई है तो सुबह सपा एनडीए के खिलाफ मैदान में उतर चुकी है, जबकि अपना दल एस के तेवरों से भी दिख रहा है कि वो भी एनडीए से अलग होने का फैसला ले चुका है। दावा तो यहाँ तक किया जा रहा है कि पार्टी चीफ Anupriya Patel ने अखिलेश यादव की सपा से गठबंधन की कोशिशें भी शुरू कर दी हैं, लेकिन अखिलेश यादव ने साफ कर दिया है कि Anupriya Patel की पार्टी से सपा तभी गठबंधन की बातचीत आगे बढ़ाएगी जब वो एनडीए छोड़ेंगी। साथ ही केंद्रीय मंत्रिमंडल से भी उन्हें इस्तीफा देना होगा। अपना दल में इसे लेकर चर्चा चल रही है। दावा किया जा रहा है कि इस महीने के अंत तक Anupriya Patel केंद्रीय मंत्री पद से इस्तीफा दे देंगी। सपा और अपना दल एस के बीच शुरू हुई बातचीत ने BJP की भी चिंता बढ़ा दी है। दरअसल BJP 2017 की तरह इस बार भी अपना दल एस को 12 विधानसभा सीटें देना चाहती है, जबकि अपना दल इस बार 20 से कम सीटों पर चुनाव लड़ने को तैयार नहीं है। पार्टी के प्रवक्ता राजेश पटेल ने कहा कि हमारी तैयारी 200 सीटों पर है, लेकिन ये फैसला पार्टी नेतृत्व को लेना है कि कितनी सीटों पर चुनाव लड़ा जाएगा, किससे गठबंधन होगा, ये भी केंद्रीय नेतृत्व ही तय करेगा। Anupriya Patel ने भी अभी अपने पत्ते नहीं खोले हैं। जब गठबंधन को लेकर उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि अभी सीटों को लेकर बातचीत हो रही है। दूसरी ओर पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष और विधान परिषद सदस्य आशीष पटेल साफ कर चुके हैं कि 2017 की तरह हम सिर्फ 12 सीटों पर चुनाव नहीं लड़ेंगे। इस बार हमारा दावा मजबूत है। पार्टी में सवर्ण, पिछड़ा, अल्पसंख्यक बड़ी संख्या में जुड़े हैं। हमारा जनाधार पहले से बहुत ज्यादा बढ़ा है। DB Live की रिपोर्ट।